तो जय हिंद, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Saurabh computer पे। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीपीएससी की तरफ से जो नोटिफिकेशन आया है 68 कंबाइंड प्री एग्जाम की जो वैकेंसी आई है उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड सारी जानकारी दूंगा, जैसे कि इसमें कितनी फीस लग रही है, कितने कुल पद है, इसका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, एज क्या मांगी है, सारी जानकारी आज के वीडियो में आपको देने वाला हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें टोटल कितने पद हैं। तो पदों की बात करें तो ये दो सौ इक्यासी पदों के लिए वैकेंसी आ रही है, जिसमें से आपके जनरल वालों के 129 और ओबीसी वालों के 39 और ईओबीसी, ईओबीसी बिहार में ईओबीसी होता है इसके लिए 38 और एसटी वालों के लिए 4, फीमेल ओबीसी जो फीमेल कैटेगरी की ओबीसी है उनके लिए 5 पद, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 25, 25 पद और एससी वालों के लिए 39 पद। अब हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी फॉर्म अप्लाई करने की स्टार्टिंग डेट कब से होगी। तो इसकी जो स्टार्टिंग डेट है वो आपकी 25 नवंबर 2022 से चालू हो जाएगी। इसकी जो लास्ट डेट रहेगी अप्लाई करने की, आप 20 दिसंबर तक इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका कुछ फॉर्म में गलत हो जाता है तो आप उसको 30 तारीख तक, 30 दिसंबर तक आप इसमें उसको करेक्ट कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे एज लिमिट के बारे में, इसमें आपकी एज क्या मांगी है, उम्र क्या मांगी है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसमें जो मिनिमम एज है वो आपकी 20, 21 और 22, इसमें आप पोस्ट वाइज इसलिए लिखा है कि अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग मिनिमम एज है, वो मैं आपको नोटिफिकेशन में बताऊंगा, आगे आपको नोटिफिकेशन दिखाऊंगा। इसके बाद बात करते हैं मैक्सिमम एज। तो मेल के लिए, पुरुषों के लिए जो मैक्सिमम एज है वो 37 है और मैक्सिमम एज जो फीमेल है उनके लिए 40 ईयर्स है।
आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, इसका नोटिफिकेशन है, मैंने अभी आपको बताया था कि इसमें अलग-अलग विभाग के लिए अलग-अलग न्यूनतम उम्र मांगी गई है, अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग मिनिमम एज मांगी गई है। वो कैसे आप चेक कर सकते हैं नोटिफिकेशन में, मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, फर्स्ट वाले में पुलिस उपाधीक्षक के लिए गृह विभाग में जो न्यूनतम उम्र मांगी गई है वो 20 वर्ष मांगी गई है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, न्यूनतम उम्र यहाँ पे दी गई है आपकी। आप सबका चेक कर सकते हैं किस विभाग के लिए कितनी न्यूनतम उम्र मांगी गई है, आप सब चेक कर लीजिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि राज्य कर सहायक आयुक्त बिहार, इसमें वाणिज्य कर विभाग के लिए 22 वर्ष मांगी गई है एज। ऐसे ही आप सब चेक कर लेंगे ताकि आपको फॉर्म भरने में, अप्लाई करने में बहुत ही आसानी हो।
तो अब हम इसके फ़ीस के बारे में, इसमें आपकी फ़ीस क्या लग रही है, तो इसमें जो आपकी फ़ीस लग रही है यूआर वालों की, ओबीसी और अदर स्टेट। अदर स्टेट मतलब जो भी बिहार के बाहर के कैंडिडेट इसमें फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं वही फॉर्म इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो जनरल, ओबीसी और अदर स्टेट बिहार के बाहर वालों की जो फीस लग रही है वो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ लग रही है।
एस टी, एस सी और पी एच वालों की फ़ीस लग रही है 150 और फीमेल जो कि बिहार के, जिनके पास बिहार का डोमिसाइल है, उनके लिए फ़ीस लग रही है 150। अगर बिहार के बाहर है तो उनके लिए भी, फीमेल के लिए भी छः सौ रुपये फ़ीस लगेगी। अब हम बात करेंगे इसके एजुकेशन के बारे में, इसमें एजुकेशन क्या मांगा है। तो इसमें किसी भी स्ट्रीम से आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए, आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें थोड़ा और कुछ भी थोड़ा चेंजेस है तो मैं आपको नोटिफिकेशन में बताता हूँ कैसा क्या रहेगा। फिर हम बात करेंगे फिजिकल के बारे में, इसका फिजिकल क्या मांगा है। तो मेल के लिए इसमें जो हाइट मांगी है वो 5.5 इंच और चेस्ट मांगा है 32 इंच, वो भी बिना फुलाए 32 इंच होना चाहिए। अब इसमें फिजिकल इतना कोई ज़रूरी नहीं रहता और इसमें रनिंग वनिंग भी उतनी होती नहीं है। और एस टी एस सी के लिए इसमें थोड़ा कम भी रहता है, हाइट 5.3 समझ लो और चेस्ट 31 इंच बिना फुलाए होना चाहिए। अब हम बात करेंगे इसमें फीमेल कैंडिडेट के लिए इसमें हाइट कितनी मांगी है, तो 5.2 इंच इसमें हाइट मांगी गई है। अब हम बात करते हैं इसके एग्जाम पैटर्न के बारे में, इसमें एग्जाम आपका कैसा आएगा।
आप देख सकते हैं एग्ज़ाम पैटर्न, जिसमें आपका वो जो फर्स्ट पार्ट की एग्ज़ाम होगी उसमें आपको 150 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आपको इस बार माइनस मार्किंग भी देखने को मिलेगी, जो कि पहले देखने को नहीं मिलती थी। आपका माइनस मार्किंग कुछ इस प्रकार से होगा, जिसमें आपको आप प्रत्येक सही क्वेश्चन के लिए एक अंक मिलेंगे और गलत होने पे आपको वन बाय फोर की माइनस मार्किंग मिलेगी। इसके बाद हम बात करते हैं सेकेंड पार्ट की जो एग्ज़ाम होगी आपकी मुख्य लिखित परीक्षा, जिसमें आपको सामान्य हिंदी का सौ अंक का क्वेश्चन आएगा, जो कि मात्र क्वालिफाइंग के लिए होगा, जिसमें आपको कम से कम नहीं तो चालीस प्रतिशत अंक लाना ज़रूरी होगा। और उसके बाद आपकी होगी सामान्य अध्ययन की, जिसमें आपको तीन सौ मार्क्स का आएगा फर्स्ट पार्ट की सामान्य अध्ययन। फिर आपका सामान्य अध्ययन द्वितीय पत्र के लिए आपका भी तीन सौ मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। टोटल आपका सात सौ मार्क्स की एग्जाम होगी मुख्य परीक्षा पार्ट टू के लिए। इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, जो कि 120 मार्क्स का आपका इंटरव्यू होता है, इसमें उसमें भी आपको क्वालिफाई करना होगा।
इसमें आप शैक्षणिक योग्यता देख सकते हैं किस प्रकार है। अगर आप एक से लेके इक्कीस तक के विभागों के लिए अप्लाई करते हो, तीन नंबर वाले विभाग को छोड़ के, जो कि जिला अग्निशमन पदाधिकारी का विभाग है, उसको छोड़ के अगर आप एक से लेके इक्कीस तक के लिए अप्लाई करते हो तो आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, जैसा कि इसमें बताया गया है। मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक अथवा समतुल्य परीक्षा में उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। पर अगर आप तीन नंबर वाले के लिए अप्लाई करते हो, जो कि जिला अग्निशमन पदाधिकारी के लिए है, उसमें आपके पास मान्यता प्राप्त संस्था से विज्ञान संख्या से स्नातक अथवा स्नातक अग्नि अभिमंत्रण अथवा यांत्रिक ऑटोमोबाइल विषय में अभिमंत्रण स्नातक की डिग्री होना अनिवार्य है, इसमें ऐसा बताया गया है।